सो हेलो डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? आई होप आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। तो आज हम लोग देखेंगे अष्टछाप के जो प्रमुख कवि हैं, इनको ट्रिक वाइज देखेंगे कि किसके कौन गुरु हैं। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ये आता है कि अष्टछाप के कवि इसमें से कौन है, ऑप्शन में दिया रहता है और उसमें से अष्टछाप के एक कवि को हटा देता है। तो उसमें से आपको देखना रहता है कि जब आपको पूरा याद रहेगा तभी आप उसमें से ऑप्शन चूज़ कर सकते हैं। या फिर ऐसा भी आता है कि अष्टछाप के ये कवि हैं, इनमें से कौन से ऐसे कवि हैं जो वल्लभाचार्य के शिष्य हैं, तो उसमें भी ये ऑप्शन दे देगा, विट्ठलनाथ के सारे दे देंगे और उसमें से दे देता है जैसे कि छित स्वामी, गोविंद स्वामी, नंददास दे दिया और उसके बाद एक सूरदास दे दिया। तो उसमें से आपको ऑप्शन में लगाना रहता है कि सूरदास। तो ये हमेशा हम लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, तो इनको आज हम लोग ट्रिक से देखेंगे। देखिए जो अष्टछाप जो कवि थे, इसकी जो स्थापना है ये विट्ठलनाथ ने किया था। विट्ठलनाथ जो थे वल्लभाचार्य के पुत्र थे। राम भक्ति के जितने भी भक्तिकालीन कवि थे, भक्तिकालीन कवियों में से आठ ऐसे कवियों को इन्होंने सिलेक्ट किया जो कि चार वल्लभाचार्य के शिष्य थे और चार इनके खुद के शिष्य थे, मतलब विट्ठलनाथ के शिष्य थे। इन चार चार कवियों को लेकर हो गए आठ कवि। इन आठों कवियों को लेकर इन्होंने अष्टछाप की रचना कर डाली। तो अष्टछाप की इस तरीके से स्थापना हुई अष्टछाप कवि की, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अब याद करेंगे कि वल्लभाचार्य के कौन कौन से शिष्य थे। तो वल्लभाचार्य के जो शिष्य थे वो हैं सूरदास, कुंभनदास, परमानंद दास और कृष्णदास। तो इनको याद करने की ट्रिक है, देखिए वल्लभा से याद करेंगे कि वल्लभी, अगर कोई वल्लभी होना चाहता है, अगर कोई वल्लभी होना चाहता है तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा उसको? वल्लभी होने के लिए आपको कृष्ण की पूजा करनी पड़ेगी, जिससे आपको परम आनंद की अनुभूति होगी। अगर आप वल्लभी, अगर आप समाज में पूरे वल्लभी होना चाहते हैं, अपने सूर्य, अपनी क्रांति को फैलाना चाहते हैं, सूर्य अपनी कांति को, सूर्य मतलब कांति होती है, अपने प्रकाश को फैलाना चाहते हैं, तो आपको कृष्ण की पूजा करनी होगी, कृष्ण का दास बनना होगा। उसके बाद क्या होगा, आपको परम आनंद, दास बनकर आपको परम आनंद की अनुभूति होगी। अब उसमें आप चाहे कुंभन, कुंभन मतलब कुमार हैं, मतलब कुंवारे हैं, कुंभन से रिलेट करेंगे, कुंवारे हैं, कुंभन हैं, आप बहुत छोटे हैं तब भी आप कुंभन हैं, तब भी आपको परम आनंद की अनुभूति होगी और आपका जो सूर्य है वो दास बन के पूरे जगत में फैल जाएगा। तो इस तरीके से हो गया अष्टछाप के प्रमुख कवि वल्लभाचार्य के ये चार शिष्य हो गए। अगर आपको वल्लभी बनना है तो आपको पहले कृष्ण का दास बनना पड़ेगा, उसके बाद आपको परम आनंद की अनुभूति होगी, उसमें आप चाहे कुंवारे हैं तब भी आपकी सूर्य जो है पूरे विश्व में विख्यात हो जाएगी। अब विट्ठलनाथ के शिष्य को कैसे याद करेंगे? तो विट्ठलनाथ के शिष्य जो हैं, अब देखिए आप वल्लभाचार्य के जो शिष्य हैं उनको तो याद कर लिए, अब चाहे तो आप विट्ठलनाथ के शिष्य को मत भी याद करिए, तब भी जो ऑप्शन में आएगा आप लगा सकते हैं। या फिर लेकिन आपको आठों याद करना है तो आप इस तरीके से याद कर सकते हैं। विट्ठलनाथ के शिष्य देखिए, विट्ठल को याद करेंगे बच्ची से, बिट्टल मतलब बिट्टी, जो छोटी बच्ची होती है बिट्टी है, कोई बिट्टी है, वो क्या करती है कि छित स्वामी मतलब छित में मतलब नीचे, छित मतलब क्या होता है नीचे, धरा सही पृथ्वी, तो छित में वो खेलती है। तो वहाँ कहाँ खेलती है, नंददास के घर में। नंददास जी जो होते हैं वो उनके घर में छित पे खेलती रहती है बिट्टी, बिट्टी खेलती रहती है। तब तक जब उसको देखते हैं गोविंद स्वामी, गोविंद जी जब देखते हैं कि ये नंददास के घर में छित स्वामी छित पे खेल रही है, हमारी लड़की गोविंद स्वामी की बच्ची होती है जो बिट्टी होती है वो गोविंद स्वामी की पुत्री रहती है, वो छित पर खेलती रहती है नंददास के घर में। तो जब गोविंद स्वामी देखते हैं कि ये छित पर खेल रही है तो क्या करते हैं, चतुर्भुजा दास मतलब चतुर्भुज आकार में उसको गोद में लेकर अपने घर चले आते हैं। ये हो गया ट्रिक। देखिए विट्ठलनाथ को याद करेंगे बिट्टी से। बिट्टी जो रहती है वो छित पर खेलती रहती है। कहाँ पे? छित या छत पे आप कह सकते हैं, छत पे खेलती रहती है नंददास के घर में। गोविंद स्वामी जब उसको देखते हैं कि वो छत पे खेल रही है तो सोचते हैं अरे वो कहीं गिर ना जाए, फिर उसको क्या करते हैं, चतुर्भुजाकार में अपने गोद में लेकर चले आते हैं। ये हो गई आज की ट्रिक। I hope आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। अच्छी लगी हो तो लाइक करें और नए हैं चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching the video.